Hello students, so uh, in our previous video we have learned about the insects, the creepy crawly animals and the butterfly and the bat, है ना? हम लोग ने ये सारी चीज़ों के बारे में सीखा था and now in this page we will learn some new things. हम इस पेज में कुछ नई चीज़ें सीखेंगे okay so then let's start first question क्या है? फ़र्स्ट क्या है देखो? Use your brain power first क्या है? यूज़ योर ब्रेन पावर अभी इसमें हमें अपना ब्रेन पावर मतलब हमें अपना दिमाग यूज़ करना है। So let's start into which of the following groups would you put the owl the monitor lizard ghor the monitor lizard ghorpad and the cat अब देखो चिल्ड्रन इसमें क्या है? ये हमको एक क्वेश्चन दिया है ओके ये हमें क्वेश्चन दिया है कि देखो ये ग्रुप आपको दिख रहा है, ये ग्रुप है ना, ये टेबल बना है, टेबल में तीन कॉलम तीन कॉलम है, उसमें कुछ ना कुछ लिखा है तीनों में, और फिर ये एनिमल्स का बॉक्स खाली दिख रहा है। तो इसमें हमें क्या बोला है आ, ये देखो ऊपर नाम दिख रहा है ना, the owl, the monitor the monitor, the lizard, ghorpad, the cat. तो बोला है कि ये जो तीन नाम है, यानी कि आउल, मॉनिटर, लिजार्ड और कैट, ये किस ग्रुप में आएगा? देखो ये बरोबर आपको दिख रहा है, one two and three box बना है एंड उसमें कुछ ना कुछ लिखा है। तो इधर थ्री नेम्स भी दिए हैं, थ्री नेम्स ऑफ़ एनिमल्स भी दिए हैं कि ये एनिमल किस में आएगा, वो दूसरा एनिमल किसमें आएगा एंड तीसरा एनिमल किसमें आएगा, ये हमें समझ के करना है। सो लेट्स स्टार्ट. क्या लिखा है? Cow dog and go cow dog and goat we suckle our young. Cow goat और वी सकल आवर यंग मतलब काउ गोट और डॉग, ये लोग क्या करते हैं, इनके बच्चे हैं क्या करते हैं, ये अपनी मम्मी का दूध पी के बड़े होते हैं। ओके सो ये आ, ये इसमें क्या आ सकता है? आउल आ सकता है क्या? नहीं, आउल तो उड़ता है, वो अपने बच्चों को कैसे मतलब जन्म देता होगा, पर उसके बच्चे उसका दूध पी के रहते हैं? नहीं। द मॉनिटर लिजार्ड, लिजार्ड छिपकली नहीं। The cat, yes the cat, cat is the answer. Okay cat is the answer. And next क्या है? Crow, sparrow, parrot and cock. अब ये सब आपको दिख रहा होगा नाम बर्ड का है। वी फ्लाई, हम उड़ते हैं, ये सारा नाम किसका है? बर्ड का। आप, आपको याद होगा हम लोग ने ये हमारे second last second last video में हमने ये सीखा था, है ना। वी सकल आवर यंग, ये इसमें बहुत सारा था कि ये काउ डॉग गोट इनके बच्चे अपना मम्मी का दूध पी के बड़े होते हैं। वी फ्लाई मतलब ईगल बहुत ऊँचा उड़ता है, याद आया कुछ? ईगल बहुत ऊँचा उड़ता है, हैन बहुत नीचा उड़ता है। एंड और ये we crawl, ये तो हमने पिछले वीडियो में ही सीखा था। We crawl मतलब जो जानवर ज़मीन पे चलते हैं या फिर दीवार पे चलते हैं, रेंगते हैं मतलब। सो, ये तो आपको बर्ड्स का नाम दिख रहा होगा। सो, इसमें से कौन सा हो सकता है चिल्ड्रन? सी अभी कैट को कैंसिल कर दो, क्योंकि कैट तो हम लोग का आंसर मिल गया, फर्स्ट का आंसर कैट है। सेकंड का क्या हो सकता है? आउल, क्योंकि आउल भी तो बर्ड है ना, तो आउल होगा सेकंड का आंसर। एंड इधर लिख देंगे the owl. And third chameleon, house lizard and snake. Chameleon गिरगिट, हाउस लिजार्ड यानी कि छिपकली और स्नेक यानी कि सांप। We crawl जैसे मैंने बताया दीवार पे या फिर ज़मीन पे रेंगने वाले जानवर। ओके, सो अब लास्ट हमारा क्या बचा? द मॉनिटर लिजार्ड यानी कि गोरपड़, घोरपड़। ओके चिल्ड्रन, सो देखो मैंने इधर आप लोग के लिए आंसर लिख के रखा है। देखो जैसे कि हमको पिछले हम लोग को ये वाले फोटो में दिखा था, वैसे ही ये वाले फोटो में भी सेम क्वेश्चन है और इसका इसमें मैंने आंसर लिखा है। जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था फर्स्ट का आंसर क्या है? कैट। सेकंड का we fly का आउल, थर्ड का द मॉनिटर लिजार्ड और घोरपड़। देखो children, I have wrote C. All right, so आगे देखते हैं हम आगे क्या है हमारा। ये हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। एंड अब हम नेक्स्ट देखते हैं। This was all about a few animals we are familiar with. अब इसमें क्या बताया है कि जो अभी जो जिन एनिमल्स के बारे में हमने पढ़ा ना, ये तो बहुत कम एनिमल्स थे, और भी बहुत सारे एनिमल्स हैं जिन्हें हम नहीं जानते। But there are many more animals in the world. जैसे कि मैंने आपको बोला ना, ये तो बहुत कम जानवर थे जिनके बारे, बारे में हमने पढ़ा, पर अभी और भी बहुत सारे जानवर हैं जो हमारी इस दुनिया में रहते हैं। ओके, वर्ल्ड दुनिया में रहते हैं। Then next, there are lot of difference in the colours, shape and size of animals. अब इधर क्या दिखा है, लिखा है कि there are lots of difference. वो जो जानवर होते हैं ना अलग-अलग, उनके अंदर इतनी डिफरेंस होते हैं, इतना मतलब वो इतने अलग-अलग होते हैं, उनका कलर अलग होता है, उनका शेप, उनका, अ, मतलब बॉडी का शेप अलग होता है, आकार अलग होता है, साइज अलग होता है, कोई बड़ा होता है, कोई छोटा होता है। ओके, देन नेक्स्ट क्या है, there are difference in the ways they move and the place they live in. और लिव इन तो और इसका क्या बताया कि सिर्फ उनके कलर, शेप और साइज़ में ही डिफरेंस नहीं होता है, सिर्फ वो अपने शेप, कलर और साइज़ में ही अलग-अलग नहीं होते, बल्कि वो लोग अपने चलने के वे, चलने का तरीका, मतलब हिलने डुलने का तरीका उनका अलग होता है। जहाँ वो रहते हैं, मतलब the place they live in, मतलब जहाँ वो रहते हैं वो जगह अलग होती है।
अब ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि देखो जैसे हम इंसान कहाँ रहते हैं अपने अपने घरों में, अब अगर शेर घर में रहता तो हम इंसानों को खा जाता है। इसीलिए हमारे नेचर ने, हमारे आ, मतलब नेचर ने हमारी दुनिया में भगवान ने सबको अलग अलग घर दिए हैं रहने के लिए। देन क्या है, these difference that we see among animals give rise to a lot of variety in animals. अब देखो इधर क्या लिखा है, अब क्या बता रहा है इसमें कि इसका मतलब है कि देखो अभी हमने जितना पढ़ा, जितना एनिमल्स की डिफरेंस के बारे में पढ़ा वो तो बहुत कम था, और भी बहुत सारे जानवर है जिनके अंदर वैरायटी है, मतलब अलग-अलग तरीके के जानवर हैं, न्यू न्यू चीज़ें उनके अंदर है, मीन्स जो हम जानते भी नहीं है ऐसी चीज़ें हैं उनके अंदर। Then the number of animals that live in the sea is also very large, there is great variety among them too. अब इधर क्या लिखा है कि the number of animals that live in the sea, मतलब अब हम सी यानी कि पानी में रहने वाले जानवरों के बारे में प-, बात करेंगे कि जो पानी में रहने वाले जानवर होते हैं ना वो भी बहुत लार्ज, बहुत बड़े-बड़े होते हैं, उनकी भी बहुत अलग-अलग तरीके की वैरायटी है। वो लोग, वो जानवर भी जो पानी में रहने वाले जानवर है वो भी बहुत अलग-अलग तरीके के हैं। ओके, सो नेक्स्ट क्या है, it is very interesting to learn about all such animals. Do try to find out more about them when you are older. Then अब कि इसके बारे, ये इसके बारे में क्या लिखा है कि it is very interesting to learn about all such animals. क्या बोल रहा है कि ये जो एनिमल्स के बारे में जानना, जानवरों के बारे में, अम, अ, नॉलेज लेना, ये क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। उनके बारे में समझना, वो क्या, अ, जानना उनके बारे में। तो देखो ये एक होता है ना, ये पढ़ाई होती है जानवरों को भी, कोई डॉक्टर होते हैं देखो एनिमल्स के, अब देखो एनिमल्स के भी डॉक्टर होते हैं ना, नहीं तो एनिमल्स अगर बीमार होंगे तो कहाँ जाएँगे, एनिमल्स के भी डॉक्टर होते हैं। तो वो आप लोग जब बड़े होगे ना तब आप लोग वो पढ़ोगे, एनिमल्स के डॉक्टर होते हैं। सो, इसके बारे में भी पढ़ाई होती है, इसके बारे में भी समझा जाता है। ओके चिल्ड्रन, सो ये बहुत इंटरेस्टिंग होता है जानवरों के बारे में समझना।
Do try out more about them when you are older. बोल रहा है कि जब आप थोड़े बड़े हो जाओगे या फिर उससे भी ज़्यादा बड़े हो जाओगे तब उनके बारे में और जानकारियाँ लेना, मतलब कोशिश करना उनके बारे में और जानकारियाँ लेने के लिए। ओके, देन क्या है, व्हाट वी हैव लर्नड। तो इस पूरे लेसन में हमने क्या सीखा अब हम वो देखेंगे। Different animals are found in the air, on the ground and in water. Different animals are found मतलब अलग-अलग तरीके के जानवर कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। एयर यानी कि हवा में, ग्राउंड यानी कि ज़मीन में और वाटर यानी कि पानी में, है ना। हवा में उड़ने वाले जानवरों को क्या बोलते हैं, बर्ड। ज़मीन पे चलने वालों को एनिमल बोलते हैं एंड वाटर में चलने वालों को सी एनिमल्स बोलते हैं। Okay, water animals, sea animals and all that. Then there are differences in the colour, shape and size of animals and also in the way they move. और देखो क्या लिखा है, सिर्फ उनके अंदर डिफरेंस यानी कि सिर्फ हम लोग ने देखो ये पढ़ा है ना ये सारा कि अलग-अलग जानवर कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, हवे में, ज़मीन पे और पानी में। और सेकंड पॉइंट क्या दिया है कि सिर्फ वो उनका, अ, शेप, कलर और साइज़ ही नहीं अलग होता है, बल्कि उनका मूव यानी कि चलने, चलने का तरीका, हिलने डुलने का तरीका सब अलग होता है, है ना। अब देखो एलिफेंट भी जानवर है और, अ, मतलब एलिफेंट भी एनिमल है और चीता भी एनिमल है, पर एलिफेंट धीरे धीरे चलता है और चीता बहुत तेज़ चलता है, बहुत तेज़ भागता है। एंड द नेक्स्ट क्या है, टॉर्टोइज भी एक जानवर, मतलब टॉर्टोइज दोनों में होता है, वाटर में भी होता है और वो लैंड पे भी चलता है, मीन्स ज़मीन पे भी चलता है। तो टॉर्टोइज भी समझो जानवर है और रैबिट भी। तो टॉर्टोइज बहुत धीरे धीरे मूव होता है और रैबिट क्या करता है, बहुत तेज़ी से भागता है। एंड एक और एग्जांपल ले लो चिल्ड्रन, अब स्नेक, स्नेक देखो नीचे रेंगता है, स्नेक क्या करता है, रेंगता है। स्नेक क्या करता है, रेंगता है। और जो हाउस लिजार्ड होता है मीन्स छिपकली क्या करती है, दीवार पे चलती है, क्रॉल करती है। सो इन दोनों में डिफरेंस है ना, स्नेक रेंगता है नीचे और छिपकली यानी कि हाउस लिजार्ड क्या करता है, दीवार पे चलते हैं। देन नेक्स्ट क्या है, we find some animals useful. और हमारे लिए कुछ जानवर क्या होते हैं, बहुत यूज़फुल होते हैं, बहुत काम के एनिमल्स होते हैं। वी कीप सच एनिमल्स, और हम उन एनिमल्स को अपने पास रखते हैं, अपने घर पे रखते हैं। Some animals are nuisance for us, और कोई कोई जानवर होते हैं जो हमें बिल्कुल नहीं पसंद होते हैं, जैसे हमने पढ़ा था ना। देन नेक्स्ट क्या है, scientist classify animals according to certain important characteristic.
साइंटिस्ट लोग ने एनिमल्स के अकॉर्डिंग मीन्स साइंटिस्ट लोग क्या करते हैं, उन्हें अच्छे से परखते हैं, मतलब उनकी अच्छे से जानकारियाँ लेते हैं, जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जानकारियाँ होती है ना वो एनिमल्स की। ओके, देन क्या है, ऑलवेज रिमेंबर, हमेशा याद रखने वाली बात, variety is the rule in nature. Okay, इसका मतलब क्या है मैं बताती हूँ आपको। नेचर का रूल है, मीन्स हमारी एनवायरनमेंट का ये रूल, देखो फर्स्ट लेसन हमने एनवायरनमेंट पढ़ा था ना, तो एनवायरनमेंट का ये रूल है कि हमेशा नई नई चीज़ें हमारे पास लाना, हमारे सामने लाना, है ना। बस आज के लिए बस इतना ही चिल्ड्रन। तो हम लोग का ये लेसन कंप्लीट हो चुका है, समझना और अच्छे से समझना, रीड करना। सो आप लोग अच्छे से वीडियो देखिए, समझिए एंड अच्छे से रीड करना सीखिए। बस, और जो हार्ड वर्ड्स आपको लगे आप वो लिख भी सकते हैं। Okay children, thank you.